नमस्कार, मैं हूं अनूप सोनू और आप देख रहे हैं News11 Bharat. नई उम्मीदों, नई जन आकांक्षाओं के साथ नई सरकार वजूद में आई। नई सरकार जब वजूद में आई, उसके सामने चुनौतियों का पहाड़ खड़ा था। एक साल बीत चुके हैं इस सरकार के कार्यकाल के। इस सरकार ने चुनौतियों से पार पाया और एक साल पर एक परंपरा होती है, विभागीय परंपरा होती है, मुख्यमंत्री खुद से सभी विभागों की समीक्षा करते हैं। हर विभाग अपने आप में राज्य के विकास में योगदान देता है। हर विभाग का अपना महत्व है, हर विभाग की अपनी जिम्मेदारियां और अपने दायरे हैं। उसी में से एक महत्वपूर्ण विभाग है श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग, जिसके मंत्री हैं सत्यानंद भोक्ता जी। हम इस एक साल पर सरकारी समीक्षाओं के बाद News11 Bharat की समीक्षा शुरू कर रहे हैं और इसी सिलसिले में हम पहुंचे हैं सत्यानंद भोक्ता जी के पास, जो कि श्रम विभाग देखते हैं। सत्यानंद भोक्ता जी, सबसे पहले News11 Bharat पर आपका बहुत बहुत स्वागत है और एक साल सरकार के पूरे होने पर बधाई News11 Bharat की तरफ से। सवाल ये, एक साल की उपलब्धियां क्या है? पहला सवाल।
देखिए, एक साल का उपलब्धि में कि जैसी नई सरकार गठन हुआ, तुरंत पूरा देश पूरा प्रदेश में कोरोना वायरस पर फैलाना शुरू कर दिया। और जैसे ही विकास की गाड़ी रफ्तार बढ़ती तो इधर भगदड़ मच गया कि लगा कि अब देश अब प्रदेश बचेगा ही नहीं।
जी।
तो जितने Jharkhand से मजदूर दूसरे प्रदेश में काम करने के लिए गए हुए थे, तो कोई मोटरसाइकिल से आ रहे हैं, कोई पैदल आ रहे हैं, कोई ट्रक भाड़ा पर करके आ रहे हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री hemant soren जी के नेतृत्व में
मैं भी हूँ पैदल चलने वालों के साथ, चलने वालों के साथ
नेतृत्व में उनका इच्छा शक्ति हम जितना बधाई देंगे कम होगा कि तत्काल कंट्रोल रूम का गठन किए और लगभग 100 पीएनटी
जी
24 आवर्स चालू किए और जितने प्रदेश से मजदूर फोन करते थे सभी को रिप्लाई भी मिलता था कि आप कहाँ हैं, कैसे हैं। और सीनियर आईएएस पदाधिकारियों को स्टेट वाइज सभी को नोडल पदाधिकारी भी नियुक्त किया गया माननीय मुख्यमंत्री महोदय के द्वारा। और किन्हीं पास खाने के लिए पैसा नहीं था पॉकेट में, तो माननीय मुख्यमंत्री सहायता योजना एक ऐप चालू किया गया उस ऐप से लगभग दो लाख पचहत्तर हज़ार मजदूर जो जो वो ऐप चलाने आता था वो अपना पैसा निकासी किए। उसी से उनका जहाँ रह रहे थे वहीं पर भोजन भात हुआ। एक मई के मजदूर दिवस के सुअवसर पर श्रमिक ट्रेन,
जो कि भारत की पहली ट्रेन थी,
जो भारत के पहला ट्रेन थे, और किसी राज्य में मजदूरों के सूद तक नहीं लिया, भारत सरकार ने भी सूद नहीं लिया।
जी।
तो बाय ट्रेन विभिन्न राज्यों से सभी को हम लोगों ने मंगाने का काम किया, बाय बस उनके घर तक भिजवाने का काम किया,
एयरलिफ्ट भी किया आपने, हवाई जहाज से भी मजदूरों को ले आए।
बाय बाय प्लेन मजदूरों को लाने का काम किए। और जो बगल में राज्य है, बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, वहाँ से हम लोग राज्य से ही बस भेज करके सभी मजदूरों को ला कर Jharkhand ला करके गांव तक पहुंचाने का काम किया।
देखिए, पेंडेमिक को सब जान रहे हैं, महामारी को सब जान रहे हैं और पूरा देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया इसे तबाह है। हालांकि कई जगहों पे हालात सामान्य हो रहे हैं और हमारे देश में भी हालात बदतर नहीं हो रहे हैं, कम से कम उपाय किए जा रहे हैं, वैक्सीन की ओर भी हम बढ़ रहे हैं। लेकिन क्या इस महामारी के अचानक आ जाने से श्रम विभाग की जो योजनाएं थी, जो आपने भी सोची होगी कि आपको अगर ये विभाग मिलता है या आप ये इस विभाग में आए हैं तो कुछ योजनाएं, कुछ नई योजनाएं, जो कुछ पुरानी योजनाएं चल रही हैं उसमें परिवर्तन, योजनाओं का काम बाधित हुआ क्या इससे?
देखिए, कुछ तो योजना बाधित हुआ, इसे इनकार किया नहीं जा सकता है, क्योंकि यहाँ तो भेदभाव हो गया था कि सब मास्क लगाइए, सैनिटाइजर लगाइए, कुछ दिन ऑफिस बंद हो गया, एक दूसरे से बात नहीं करते थे, एक दूसरे से मिलते नहीं थे, तो थोड़ा कमी आई है उसमें, उसे इनकार किया नहीं जा सकता है। फिर भी जो एक बरस में जो काम करना था, हमने अपने विभाग से, चाहे श्रम विभाग का काम हो या कौशल विकास का काम हो या प्रशिक्षण का काम हो, तो प्रशिक्षण तो पूरा वो एक बार हुआ नहीं, आईटीआई का क्षेत्र में हो, तो जो हमारा काम करने का जो मापदंड है वो आधार पर बेहतर।
तो जो मजदूरों को कुशल बनाने के लिए प्रशिक्षण का काम था वो नहीं हुआ। जाहिर तौर पर ये कहा जा सकता है कि उस संख्या में रोजगार भी नहीं बढ़े होंगे या मजदूरों की जो कुशल मजदूरों की संख्या भी नहीं बढ़ी होगी।
ठीक है, मजदूर का बहुत लोग को दस लाख बोलते हैं, को नौ लाख बोलते हैं, लेकिन हम विभागीय जो माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देशानुसार तमाम राज्य के मुखिया गण से हमने लिस्ट मंगवाया कि आपके पंचायत से कितने लोग बाहर में हैं, बस सही आंकड़ा दीजिए वीडियो के थ्रू, उपायुक्त के थ्रू, तो लगभग छः लाख इक्यावन हज़ार मजदूर दूसरे प्रदेश में काम करने के लिए गया हुआ था।
जी। जी।
और सभी मजदूर आने के बाद फिर जब धीरे धीरे कोरोना वायरस जो हम लोग रेड जोन में Jharkhand था, हम ग्रीन जोन के ओर आ चुके हैं, निकल चुके हैं। तो जो अपना जो कोई होटल चलाता था, कोई बिजनेस करता था, कोई लेबर खटवाता था, जो वैसे लोग हैं जो अपने जिससे आए वैसे फिर चले गए। और कुछ ऐसे मजदूर हैं जिनका आठ हज़ार, दस हज़ार, बारह हज़ार महीना तेलंगाना, केरला, महाराष्ट्र, बंगलौर, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार जो काम करता था सब, तो बहुत लोग यहाँ पर लो, हम लोग लगभग दो लाख मजदूर को हम लोग रोजगार से जोड़ने का राज्य सरकार ने किया है।
जी, उनको फायदे क्या दे रहे हैं आप?
फायदे है कि माननीय मुख्यमंत्री का सीधा निर्देश कि जो विभाग में जो संसाधन है उसी संसाधनों में सभी को स्थानीय स्तर पर रोजगार से जोड़ा जाए।
जी।
जैसे Jharkhand में कल कारखाना की भी कमी नहीं है, औद्योगिक नगरी है, खनिज संपदा राज्य है, तो हर विभाग में हर योजना से उनको हम लोग जो जोड़ने काम किए। और विभाग से विभिन्न जिलों में विज्ञापन के माध्यम से हमने भर्ती कैंप भी लगाया। गुड़गांव से कंपनी वाले भी बुलाए गए तो वहाँ लगभग बजाज कंपनी का था, लगभग लोगों को अपना इंटरव्यू लिए, सिलेक्शन के ले भी गए। तो सरकार बेरोजगारों को रोजगार से जोड़ने के लिए पूरा प्रयत्नशील है और सरकार चाहती है, हम चाहते हैं, हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय चाहते हैं कि जो बार बार होता है Jharkhand में लेबर बेरोजगार है, लेबर शब्द से हम लोग को हटाना है,
जी। आमतौर पर बाहर में
आत आत्मनिर्भर बनाना है कि सभी लोग अपने पैर पर खड़ा होकर के काम करें, चाहे प्रखंड में हो, पंचायत में हो या राज्य में हो, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपने परिवार बच्चा छोड़ के दूसरा प्रदेश काम कर नहीं जाए, ये माननीय मुख्यमंत्री का सपना
माननीय मुख्यमंत्री का सपना लोगों को भी पता है, उन, उनका सपना ये है कि जो छवि Jharkhand की बनी है, श्रमिक प्रधान राज्य की छवि बनी है, तो इस छवि से उबरना है। तो अब ऐसे में एक साल आपके विभाग का जा चुका है, चार साल और है, इसको कैसे युद्ध स्तर पर आप आप लोगों ने प्लानिंग किया है कि जो एक साल खोया है उसको अगले चार साल में, चार साल में जितना आपको पाना है उसके साथ साथ जो खोया है उसे भी पाना है, तो भी कैसे संभव होगा?
है। संभव संभव है कि धीरे धीरे गांव के सड़क से निकलने में जब फोर लेन लोग पकड़ता है तो गाड़ी के जो रफ्तार है तेज़ी हो जाती है नब्बे सौ की स्पीड में।
जी।
तो मेरे पास समय है, मेरे पास संसाधन है, हम जो नौ माह दस माह जो हम गंवाए हैं उसको 120 की स्पीड में खींचेंगे और दो वर्षों का एक वर्षों का जो कमियां हुई है तो 2021 में हम भरपाई करेंगे। क्योंकि 2021 जो है वो विकास वर्ष होगा, रोजगार।
अच्छा भोक्ता जी, एक सवाल है, आप लोगों ने कहा था कि हम मजदूरों को लाएंगे, मजदूरों को आप ले भी आए, लाखों की संख्या में मजदूर आए। अब सवाल ये था कि वो आएंगे तो यहाँ करेंगे क्या? आप लोगों ने उसके लिए रोड मैप तैयार किया, वो रोड मैप कितना कारगर सिद्ध हुआ, कितने मजदूरों को यहाँ पर रोजगार दे पाए, या सीधे शब्दों में ये पूछे कि कितने मजदूरों को यहाँ के यहाँ रोक पाए?
हम लोग तो जो मेरे पास सरकार के पास जो डाटा है उसमें से लगभग जो अपना जो काम करते थे दूसरे प्रदेश में, जो मजदूर जो मान लीजिए कि कंप्यूटर ऑपरेटर था, प्लम्बर मिस्त्री था, कोई राज्य मिस्त्री था, जो Jharkhand से अधिक राशि वहाँ उनको फायदा होता, लाभ होता था, जो व्यक्तिगत काम करता था, वैसे लोग चले गए हैं।
जी,
जो समान मजदूर हैं, जो लेबर ग्रेड का जिसका कोई डिग्री कोई योग्यता नहीं है, जो समान आठ हज़ार छः हज़ार महीना काम करते हैं, वैसे मजदूर रुके हुए हैं। लगभग जो हमारा आंकड़ा है सभी विभाग का, लगभग दो लाख लोग को यहाँ हम लोग रोजगार से जोड़ने काम किए हैं। और आगे जोड़ने के लिए
किन क्षेत्रों में खास करके?
विभिन्न, अभी हमारे पास त्रिपुरा से कई कंपनी ऑफर आया है, केरला से आया है। पहले स्किल डेवलपमेंट में जो प्रशिक्षण दिया जाता था और होती थी कि एक लाख लोगों को हम नियुक्ति पत्र दे रहे हैं, हाथी उड़ा रहे थे।
जी।
हम झूठा आश्वासन, झूठा भाषण, झूठा राशन पर विश्वास नहीं करते हैं। हम सभी कंपनी से बात कर रहे हैं कि आपको समान काम समान वेतन देना होगा।
मनरेगा मनरेगा के काम में कितने मजदूरों को लगाया गया?
मरे, मरे, मनरेगा योजना में है कि भारत सरकार के जो मापदंड है उसमें एक सौ चौरासी रुपये चौरानवे रुपया उसका पर डे है।
जी। दैनिक।
भारत सरकार को खुश होना चाहिए कि जब कहते हैं किसान को दोगुनी आय बढ़ाना है, मजदूर देश का स्तंभ है, मजदूरों को बिना मजदूर के हम चल नहीं सकते हैं, तो भारत सरकार को मनरेगा में कम से कम महंगाई को देखते हुए कम से कम आज के डेट में पाँच सौ रुपया मजदूरी होना चाहिए था। अब बताइए कि एक सौ चौरानवे रुपया में कौन काम करेगा?
जी।
तो ये तो भारत सरकार का योजना जो फेलियर योजना है, गांव ग्राम में कहीं योजना दिखाना नहीं पड़ेगा।
हुआ कि शौचालय बनेगा, शौचालय में सात हज़ार रुपया दिया, मरेगा को उसमें एक्ट कर दिया। आप पूरे गांव में चले जाइए तो भारत सरकार के पास आंकड़ा है कि बारह करोड़ शौचालय बनाया गया, लेकिन आप गांव में चले जाइए तो बारह सौ शौचालय नहीं मिलेगा। अगर दो चार को गलत से मिल भी गया तो उसमें गोईठा रखा हुआ है, कुत्ता बिलाई रह रहा है, जिसका कोई उपयोग नहीं है। कोई भी जनता को लाभ देने के लिए, बेहतर काम करने के लिए, चाहे राशि अधिक क्यों नहीं लगे, तो ये परमानेंट सोल्यूशन निकले, ऐसा काम भारत सरकार को करना चाहिए था।
सरकार जब वजूद में आई तो सरकार के पास पहले ही एक चुनौती थी कि खजाना खाली है। अब राजस्व की उगाही करके खजाने को भरने की एक चुनौती थी, दूसरी तरफ यह महामारी। लेकिन फिर भी चाहे महामारी के दौरान बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, उनका एग्ज़ाम ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, एग्ज़ाम तो होगा। वैसे ही विभागों के लेखा जोखा को अगर देखा जाए तो चाहे काम चुनौतियों भरा हो या काम हो पाया हो, बजट आया हो नहीं आया हो, खर्च हुआ हो नहीं हुआ हो, लेकिन लेखा जोखा होता है। तो जो जब सीएम लेखा जोखा कर रहे थे, ले रहे थे, समीक्षा आप लोग कर रहे थे, सीएम कितने संतुष्ट दिखे आपके विभाग के एक साल के काम से?
देखिए, मेरा विभाग है जो, चूँकि इस विभाग में कोई डायरेक्ट योजना गांव में तो जाता नहीं है, मेरा तो लेबर को देखना है और जो आईटीआई संचालित है श्रम विभाग से उसको संचालित करना है, फार्म भरवाना है, बिल्डिंग जो दुरुस्त है कि नहीं, अधिकारी काम कर रहे हैं कि नहीं, मजदूर को जो लाभ मिलना है विभाग से वो लाभ से वंचित हैं क्या। तो मेरा विभाग का जो परफॉर्मेंस है मतलब बेहतर है, इसको नाइन्टी परसेंट नहीं, नब्बे, उसको हंड्रेड माना जाए।
अच्छा, खुद भोक्ता जी जो है, सत्यानंद भोक्ता जी, खुद अपने विभाग को, अपने कर्मियों को और अपनी उपलब्धियों को कितना मार्क्स देते हैं सौ में से?
अच्छा काम हुआ है। सौ में से जितना हमारे हमारे जो विभाग में अधिकारी हैं, पदाधिकारी हैं, जो काम हुआ है उसमें तो नाइन्टी फाइव परसेंट हम देंगे, क्योंकि उन्हीं के सहयोग से दिखाई दे रहा है। क्योंकि निचला तंत्र बुनियाद नहीं रहेगा तो ऊपर में आपको छत दिखाई नहीं पड़ेगा। नीचे के कर्मचारी से लेकर अधिकारी सब काम किए तो आज दिखाई दे रहा है।
तो विभाग ने ही नहीं बल्कि पूरी सरकार ने मुश्किलों का सामना किया बीते एक साल। काम हुए हैं, कई काम होने बाकी हैं। अब अचीवमेंट जो लक्ष्य है, उस लक्ष्य को पाने में हमारी गति ज़रूर धीमी हुई होगी महामारी की वजह से, लेकिन हौसला बुलंद है। अब देखते हैं कि प्लानिंग क्या है, आगे अचीवमेंट्स क्या होंगे। कौशल विभाग एक ऐसा विभाग है जो नया नया इस विभाग से जुड़ा है। देखते हैं कि उसकी प्लानिंग्स क्या है और वो मजदूरों के लिए, श्रमिकों के लिए, राज्य की जनता के लिए कितनी कारगर साबित होगी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद भी बातचीत जारी रहेगी।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। हम चर्चा कर रहे थे श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के कामों की। एक साल सरकार ने पूरा किया, एक साल विभाग ने क्या काम किया, मुख्यमंत्री hemant soren इसकी समीक्षा कर चुके हैं। News11 Bharat खुद विभाग के मंत्री जी से बातचीत करके आगे की प्लानिंग के बारे में सोच रहा है और बात कर रहा है, राज्य विकास कर रहा है, इस विकास में श्रम विभाग का क्या योगदान रहेगा आने वाले दिनों में, इस पर चर्चा जारी है। हमारे साथ सत्यानंद भोक्ता जी हैं। भोक्ता जी, रोड मैप बनते हैं लेकिन धरातल पर कम उतरते हैं। इस सरकार को अगर कहा जाए कि ये सरकार वजूद में शायद इसलिए आई कि पिछले सरकार के वादों पर भरोसा जनता को नहीं रहा, लेकिन एक साल हम महामारी की बात जनता के सामने कहते रहे, अगले चार साल की बात करें तो वो कितना कठिन होगा। क्या बार-बार हम कोरोना को सामने रख के विकास की गति धीमी होने की वजह बताते रहेंगे?
देखिए, जो मेरे पास से समय है चार बरस,
जी।
ये कम नहीं है। और Jharkhand बने बीस वर्ष लगभग हो गया, बीस मतलब युवा Jharkhand है। और हमको लगता है देश में Jharkhand में युवा माननीय मुख्यमंत्री भी हैं, तो एक सौ बीस की गाड़ी स्पीड में चलेगी तो सब भरपाई भी होगा और काम भी होगा। और जो हमारा विकास का जो पैमाना है, जो रोड मैप है, वो सभी शत प्रतिशत अनुपालन भी होगा, काम भी होगा।
आपके विभाग की कई योजनाएं हैं, जैसे साइकिल योजना है, औजार योजना है, बहुत सारी योजनाएं हैं, सिलाई मशीन योजना है, तो ये योजनाएं अभी ठप हैं या ये चल रही हैं? लोग चल रही हैं
चल रहा है, योजना चल रही है। कल हम जो समीक्षा बैठक की है, जो साइकिल जिनको मिलना चाहिए, आवेदन दिया जिला में, जो मापदंड अर्हता पूरा करता है उन, उन, उनको साइकिल भी मिला।
जी, स्क्रूटनी भी चल रही है जी।
जिनको छात्रवृत्ति मिलना चाहिए, विभिन्न जिला का आंकड़ा मेरे पास है, उनको भी मिला। जो डेथ कर गए, जो उनको हक है वो मिलना चाहिए, वो भी मिला। प्रत्येक जिला का रिपोर्ट है।
जी।
तो जो मजदूर को मिलने वाला लाभ है उसे हम लोग वंचित नहीं रखे हैं, वो कोरोना वायरस में भी चलता रहा।
आंकड़े तो खैर जाहिर तौर पे विभागीय आंकड़े सचिवों के पास होते हैं, कर्मचारियों के पास होते हैं, लेकिन अगर मंत्री जी से पूछा जाए लमसम, तो आपके कार्यकाल में एक साल में कितने सिलाई मशीन बांटे गए होंगे?
देखिए, सिलाई मशीन अभी विभाग से वितरण होना बंद हो गया है, विभाग में बंद कर दिया है, इसमें सिलाई मशीन नहीं है।
जी। हम्म। जी।
ये सिंपल औजार का है जो पच्चीस सौ रुपया मजदूरी खाते में पैसा जाता है, साइकिल का पैसा लाभुक के खाते में जाता है, तो लगभग जिला में जो आंकड़ा है उसमें से 80% पार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कल जो हम समीक्षा बैठक की है उसमें लगभग लोग जिनको मिलना चाहिए उनको मिला है, और बाकी बाकी जो शेष बचा हुआ है ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट आपको सबको बोला है कि इकतीस दिसंबर के पहले, यानी तीन माह,
हम्म। अच्छा मंत्री जी, जी,
इकतीस मार्च के पहले जो बजट सत्र के पहले सभी जो है से काम जो है से पूरा कर लेना है।
अच्छा, नया नया विभाग आपके साथ जुड़ा है, कौशल विकास विभाग, तो ये बड़ा विभाग है और ये मजदूरों को कुशल बनाता है, उन्हें कौशल देता है। जाहिर तौर पर जब मजदूर कुशल हो जाएंगे तो रोज़गार की जो समस्या है वो हद तक दूर हो जाती है, क्योंकि वो आत्मनिर्भर हो जाते हैं। इस क्षेत्र में अभी जो मौजूदा प्रशिक्षण केंद्र हैं या पहले मोबाइल प्रशिक्षण केंद्र हुआ करते थे, तो क्या आपकी क्या योजना है?
ये कौशल विकास जुड़े हुए मात्र लगभग एक माह हुआ है।
जी।
ये कल प्रथम बैठक किए तो कोविड नाइन्टीन चलते एक बरस तो कोई ट्रेनिंग हुआ नहीं, भारत सरकार तो रोक दिया था,
जी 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 बिल्कुल।
लेकिन अब धीरे धीरे हमको लगता है इस माह के बाद इकतीस दिसंबर के बाद नए साल में जब अनुमति मिलेगा कि कोविड नाइन्टीन देखते हुए सोशल डिस्टेंस ध्यान में रखते हुए प्रशिक्षण दिया जाए, तो उसमें कितने लोग काम कर रहे हैं और कितने लोग प्रशिक्षण दिया जा रहा है, कितने सेंटर है, इस पर विषय पर कर हम लोग बातें किए हैं।
हम्म।
हम करेंगे।
केंद्र की एक योजना है श्रमिक सम्मान योजना, आ, क्या यो, वो योजना अभी धरातल पर है, चल रहा है उसका काम, लाभ मिल रहा है मजदूरों को?
केंद्रीय श्रमिक योजना में भी कोविड नाइन्टीन तो प्रारंभ नहीं हुआ है, सरकार के पास प्रस्तावित है, हम लोग जल्द जल्द शुरू करेंगे।
हम्म। जी। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ के भौगोलिक स्थिति को देखते हुए, यहाँ की सामाजिक स्थिति को देखे देखते हुए, या जो वर, वर्गिक समीकरण है, जिस तरह से जाति अलग विशेष है, समुदाय है, कहा जाएगा कि आप अकेले कौन सी एक ऐसी योजना शुरू करना चाहते हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मजदूर उससे जुड़ सके, या कौशल विकास अगर आपके पास है तो कौन से क्षेत्र में ज़्यादा मजदूरों को प्रशिक्षित किया जाए ताकि सरकार पर भी बोझ ना हो और वो स्वावलंबी हो सके?
लेकिन जो मेरे पास सरकारी जो आंकड़ा है, अधिकतर मजदूर अगर एक लाख पचहत्तर हज़ार को अगर इस राज्य में कोई जिला है वो गिरिडीह है।
जी।
गिरिडीह में एक लाख पचहत्तर हज़ार लगभग लोग बाहर में काम करते हैं। हमारे यहाँ चतरा जिला है, आपको चौंतीस हज़ार है, आपको सोलह हज़ार हो गया सिमडेगा। विभिन्न जिला का मजदूरों को जिला वाइज मेरे पास आंकड़ा है। तो हम पूरा प्रयास करेंगे जहाँ मजदूर अधिकतर बाहर जो काम करने जाते हैं उसको रोजगार से जोड़ना है, तो विशेष रूप से हम लोग प्रशिक्षण चलाएंगे। जितने नियोजन पदाधिकारी हैं सभी को हम लोग प्रभार दिए हैं कि आप अच्छा से अच्छा काम कीजिए, चूँकि प्रत्येक जिला में नियोजन पदाधिकारी हैं।
जी।
तो आईटीआई में भी बहुत सुधार होगा। और उनतीस तारीख को सरकार के एक साल कार्यकाल पूरा हो रहा है।
क्या ज़रूरत महसूस करते हैं कि आ, हर प्रखंड में आईटीआई खुले?
नहीं तो कोई भारत सरकार भी सहयोग देती है, कुछ राज्य सरकार का है।
हम्म।
ये मेरा प्रयास है कि प्रखंड वाइज नहीं, लेकिन प्रत्येक जिला में आईटीआई हो, बेहतर हो। और इसको भी हम उनतीस तारीख के एमयू करने वाले हैं।
59 मॉडल आईटीआई होगा। जाहिर तौर पर 59 मॉडल आईटीआई अगर खुल जाते हैं तो बहुत से मजदूर उससे लाभान्वित होंगे और दशा दिशा बदलेगी। विभागीय बजट होता है, बजट का एक दायरा होता है। वैसे कहते हैं कि मार्च में उसका लेखा जोखा होता है, कितना खर्च किया कितना नहीं। एक साल के बजट में विभाग ने सही खर्च किया जितना खर्च करना चाहिए था?
जो विभाग के मेरा मापदंड है,
हम्म।
तो अभी तो तीन मास समय मेरे पास है, इकतीस मार्च के पहले।
हम्म। जी।
तो जो रेशियो में सेवेंटी फाइव परसेंट खर्च होना चाहिए था, तो उसमें से एक परसेंट ज़्यादा है, उससे कमी नहीं है। मेरा विभाग हम मॉनिटरिंग करते रहते हैं और हम चाहते हैं कि आम लोगों को जो मिलने वाला अधिकार है, हक है, वो मिलना चाहिए और विभाग से बेहतर काम हो और अधिकारियों के साथ मेरा समन्वय अच्छा है, इसलिए काम बेहतर होता है।
जी। जी। अच्छा, Jharkhand में कई मजदूर ऐसे हैं जो स्वरोजगार से जुड़े हुए हैं, जैसे चप्पल बनाना या मैट बनाना, ये लाह की चूड़ियाँ के उद्योग में हैं वो मजदूर। लेकिन कहीं ना कहीं एनजीओज जो हैं इसमें इन्वॉल्व हैं। लगता नहीं कि एक ऐसी शुरुआत हो कि मजदूर खुद का व्यवसाय, चाहे उसको प्रॉपर लोन मिले, लोन पर भी हम आएंगे, मजदूरों को लोन मिल पा रहा है अपने उद्योगों के लिए या अपने काम के लिए या नहीं, इस पर आएंगे। लेकिन आपको नहीं लगता कि कोई डायरेक्ट ऐसा सिस्टम बने, ऐसी व्यवस्था बने कि मजदूर खुद अपना कुछ शुरू करना चाहता है तो वो कर सकता है?
मजदूर अगर चाहे कि हम अपने पैर पर आत्मनिर्भर बनना चाहते हैं,
क्योंकि कई लघु उद्योग बंद हो चुके हैं।
अब हम दूसरे जगह काम नहीं करेंगे, अपना खुद हुनर अपने से काम करके अपने बच्चों को गुजर बसर चला सकते हैं, तो उसको राज्य सरकार श्रम विभाग के द्वारा भी सहयोग मिलेगा।
जी।
अगर वो चाहे कि हमको बैंक लोन चाहिए तो उसको हम लोग एक लाख तक लोन भी दिलाएंगे, ताकि वो और बेहतर अच्छा से काम कर सके। क्योंकि आय का जब स्रोत बढ़ेगा तो बैंक का भी लोन देना होगा।
हम्म।
अब पूरा सरकारी पूरा दे दीजिए, उसको पता नहीं चलेगा इतना हमको फ्री मिल गया, इसलिए उसको मेहनत नहीं करेगा। अगर मेहनत करना है तो कुछ लोन जरूरी है। तो बैंक से सही बैंक है उससे रिक्वेस्ट करके लोग
हम्म। तो इस और विभाग पहल कर रहा है।
विभाग पूरा पहल कर रहा है। माननीय मुख्यमंत्री महोदय आप देखे होंगे अखबार में कहा सभी मजदूरों को एक लाख से पचास हज़ार तक सभी को हम लोग लोन लोन दिला करके आत्मनिर्भर बनाने का काम करेंगे।
हम्म। किसानों के लोन माफी की बात होती है, उस पर सरकारें बनती है और बिगड़ती हैं। मजदूरों के लोन माफी की कोई बात नहीं होती।
देखिए, मजदूर तो मजदूर है बेचारा, है तो देश का स्तंभ, लेकिन मजदूर लोन लोन तो मिल बैंक देवे नहीं करता है कि तुम देगा कहाँ से, तुम तो कमाने वाला है।
जी जी
लेकिन किसान जो है, केसीसी लोन मिला है उसमें भी मजदूर शामिल है। जो केसीसी लोन मिला है किसान, उसमें भी मजदूर शामिल है।
जी बिल्कुल,
मजदूर के साथ साथ कि हाँ, मजदूर के साथ किसान भी है।
दिहाड़ी मजदूर शामिल है। हम्म हम्म
ये जब एक साल पूरा हो रहा है, उनतीस तारीख के पूरा संभावना है कि किसानों को लोन माफ़ होने वाला है, जो मेरा सूचना है।
हम्म।
तो जो भी मजदूर लोन लिया होगा उसका ही माफ़ हो जाएगा।
अच्छा, श्रमिकों के स्वास्थ्य के लिए भी योजनाएं हैं। गंभीर बीमारियां जैसे कैंसर हो या फिर और गंभीर बीमारियां, उसमें पूरा खर्च राज्य सरकार वहन करती है। इस एक साल में ऐसे लाभुकों तक लाभ पहुंचा है, ऐसे केसेस आए हैं?
अब एक सप्ताह पहले हम एस एस आई हॉस्पिटल गए थे नामकुम, वहाँ खुद visit किए। वहाँ लगता है कि दो दर्जन से अधिक मजदूर थे, कुछ रामगढ़ के थे, जमशेदपुर, चाईबासा, विभिन्न जिलों का।
जी।
और हमने जो वहाँ का आंकड़ा लिए तो वहाँ हमको लगता है कि ये एक साल के अंदर हजारों लोगों ने इलाज कराया।
जी।
वहाँ जो रिम्स में लोग भटकते रहते हैं, जिनको जानकारी सूचना प्राप्त नहीं है, जो मजदूर हैं, निबंधित हैं, जिनके पास लेबर कार्ड है, जिनका अपेंडिक्स का ऑपरेशन कराना हो, हर्निया का ऑपरेशन कराना हो, विभिन्न बीमारी से ग्रसित है, तो उसके लिए पूरा दरवाज़ा खुला है।
जी, चलिए, विभाग की जो रिक्तियां हैं, आपके विभाग से युवाओं को भी उम्मीद रहती है कि रिक्तियां होंगी, बहाली निकलेगी तो वो एग्ज़ाम में बैठेंगे, नौकरी करेंगे।
मेरे यहाँ कुल बाईस सौ पद सृजित है श्रम विभाग में,
जी,
तो पाँच सौ बाईस अभी
रिक्त है
पाँच सौ बाईस अभी काम कर रहे हैं, सत्रह सत्रह सौ रिक्त है, सत्रह सौ रिक्त है।
और पूरा का पूरा रिक्त है, सत्रह सौ रिक्त है। ये बड़ी रिक्ति है एक विभाग के लिए।
तो हमने माननीय मुख्यमंत्री महोदय से आग्रह किया है और हम लोग को जो विभाग से करना था, हम लोग सब पूरा नियमावली बना करके हम लोग सब विभाग को सौंप दिए हैं। अब तो जेपीएससी से बहाली होना है, अब सीधे वहाँ से माननीय मुख्यमंत्री महोदय से जाएगा, फिर डायरेक्ट दो हज़ार इक्कीस में बहाली होगा।
जी,
रिक्त पद दो हज़ार नौ हम लोग भरेंगे।
चलिए, इस बातचीत में एक सुखद सूचना ये है युवाओं के लिए कि जो सरकारी नौकरी में दिलचस्पी रखते हैं और जो युवा बहाली की प्रतीक्षा कर रहे हैं, वो उनकी प्रतीक्षा अब खत्म होने वाली है, अगर ये सकारात्मक पहल मंजिल तक पहुंचती है तो। आपसे बातचीत करके बहुत अच्छा लगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और News11 Bharat की ओर से शुभकामनाएं आपको, आपके विभाग के कर्मचारियों को और विभाग की योजनाओं को, इस उम्मीद के साथ कि आपका विभाग जो सोचकर जिस पथ पर चल रहा है मंजिल हासिल करे, ताकि राज्य की उन्नति हो, राज्य का विकास हो। आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।